नमस्कार स्वागत है आपका इंडिया न्यूस पर और मैं हूँ आपके साथ स्वाती सिंग कॉंग्रेस पाची के प्रमुक मालेकर अरजुन खारगे को मानहानी मामले में पंजाब की सगरूर कोच ने समन भेज दिया है जी हाँ इस वक्त एक और तो कॉंग्रेस जश्ल मना रही है जीत का लेकिन दूसरी और मुसीबते भी बढ़ती जा रही है इस तरीके से राहुल गांदी अभी हाल ही में चायद उस सदमे से ना निकल के बार आपाए हो जब उनके उपर भी कारवाई की गई थी ऐसे में आप मालिक अर्जिन खडगे के ऊपर भी जिस तरीके की सवालात खड़े हो गए हैं और उन्हें समन भेज दिया गया है करनाचक चुनाव के दौरान आपको याद होगा उन्होंने आपती जनक चिपनी करने का जिस तरीके से बोलते हुए नज़र आए थे आपती जनक चिपनी करने का खरगे पर आरोप भी लगात लग चुका है संग से संविद्धी विश्वे हिंदू परिशत की युवा शाखा बजरंगल को प्रतिवंदित इस्लामिक संगठन पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया पी एफ आई की तुलना करने के मामले में किया याज का करता ने कहा कि हाल ही में संपन करना तक विदानसभा चुनाव के दोरान कॉंग्रेस ने अपने गोशना पत्र में बजरंगल की तुलना अला कयाद जैसे राष्टिय विरोधी संगचनों से की कोट ने खरगे के खिलाफ दायर सौ करोड रुपे की मानहानी के म मामले में समन भीज दिया महीं मामले पर सीनियर डिविजन जज रमंदीप कौर ने खरगे को 10 जुलाई को सगरूर अदालत में तलब किया गया है और हितेश भार्दौ आज ने जानकारी इसकी पूरी देडाली दरसल कॉंग्रेस में अपने घोशना पत्र में बजरंगल का नाम लेते हुए उन समर्चनों पर बैन लगाने का वादा किया जो अल्प संक्यक समुदाय के प्रती दुश्मन नफरत बढ़ाते हैं करनाचक चुनाम में कॉंग्रेस का शांदार प्रदर्शन देखने को मिला है और पार्टी ने राज्य में वहूमत से सरकार बनाई है व खड़गे की भी पल मुख्यमंत्री के नाम की घोशना किसी भी बल कर सकते हैं ऐसे में खड़गे के ऊपर मानहानी का केस दर्जोना इस पर कॉंग्रेस क्या कुछ नया बयान देती है कम तमाम अपडेट के लिए अप हमारे सब बने रहें और देखते रहें इंडिया झाल झाल झाल